दिन गौतम बुद्ध अपने शिश्यों के साथ एकदम शांत बैठे हुए थे उन्हें इस प्रकार बैठे हुए देख उनके शिश्य चिंते थुए कि कहीं वे अस्वस्थ तो नहीं है एक शिश्य ने उनसे पूछा कि आज वो मौन क्यों बैठे हैं क्या शिश्यों से कोई गलती हो गई है इसी बीजी गण्य शिश्य ने पूछा कि क्या वह अस्वस्थ हैं पर बुद्ध मौन रहे तभी कुछ दूर खड़ा व्यक्ति जोर से चिलाया आज मुझे सभा में बैठने की अनुमती क्यों नहीं दी गई है बुद्ध आखें बंद करके ध्यान मग्न हो गए व्यक्ति फिर से चिलाया मुझे प्रवेश की अनुमती क्यों नहीं मिली इस बीच एकुदार शिश्य ने उसका पक्ष लेते हुए कहा कि उसे सभा में आने की अनुमती प्रदान की जाय बुद्ध ने आखें खोली और बोले नहीं वह जूत है उसे आग्या नहीं दी जा सकती यह सुन शिश्यों को बड़ा आश्चर्य हुआ बुद्ध उनके मन का भाव समझ गए और बोले हाँ वह जूत है इस पर कई शिश्य बोले कि हमारे धर्म में तो जातपात का कोई बेध ही नहीं फिर वह अच्छूत कैसे हो गया तब बुद्ध ने समझाया आज वह क्रोधित होकर आया है क्रोध से जीवन की एकाग्रता भान्ध होती है क्रोधी व्यक्ति प्राया मान से खिंसा कर बैठता है इसलिए वह जब तक क्रोध में रहता है तब तक अच्छूत होता है इसलिए उसे कुछ समय एकांत में ही खड़े रहना चाहिए क्रोधित शिश्य भी बुद्ध की बाते सुन रहा था पश्चाताप की अगनी में तब कर वह समझ चुका था कि अहिंसा ही महान करतब्य वह परमधर्म है वह बुद्ध की चरनों में गिर पड़ा और कभी क्रोध न करने की शपतली आशे यह कि क्रोध की कारण व्यक्ति अनर्थ कर बैठता है और बाद में उसे पश्चाताप होता है इसलिए हमें क्रोध नहीं करना चाहिए असल मायने में क्रोधित व्यक्ति अच्छूत हो जाता है और उसे अकेला ही छोड़ देना चाहिए क्रोध करने से तन, मन, धन, तीनों की हानी होती है क्रोध से ज़्यादा हानिकारक कोई और वस्तु नहीं है उद्धने कहा भी है क्रोथ को पाले रखना गर्म को इले को किसी और पर फिकने की नियत से पकड़े रहने की समान है इसमें आप ही जलते हैं